हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। बच्चों, आज मैं आपके लिए हरियाणा सरकार की जो tablet Yojana चलाई गई है उसके बारे में कुछ अपडेट लेके आया हूँ। हरियाणा सरकार का दावा था कि हम दसवीं और बारहवीं के जो पाँच लाख स्टूडेंट हैं उनको सबको टैबलेट देंगे और उनकी जो गर्मी की छुट्टियाँ जो पड़ने वाली हैं उनमें उनसे बच्चे ऑनलाइन पढ़ाई कर सकेंगे। लेकिन ये सारे दावे फेल होते जा रहे हैं। इनके बारे में मैं आपको बता दूं कि पाँच लाख में से सिर्फ और सिर्फ सत्तावन हज़ार टैबलेट अब तक बांटे जा चुके हैं और उनमें भी चौंतीस हज़ार की जो सिम है वो एक्टिवेट नहीं हुई है। तो इसके बारे में मैं कुछ अपडेट आपके लिए लेके आया हूं कि जो बाकी के बचे हुए टैबलेट हैं वो कब मिलने वाले हैं और कहां कहां खामियां रही उनके उनकी वजह से अब तक टैबलेट बच्चों को नहीं बांटे जा चुके हैं और जिनको नहीं बांटे गए हैं उनको अब कब दिया जाएगा। तो ये सारी की सारी बातें अब इसके अंदर हम करने वाले हैं। तो देखिए, इसके अंदर आज की ये खबर है। देखो, छुट्टियों में कैसे लगेगी ऑनलाइन क्लास। पाँच लाख में से सिर्फ सत्तावन हज़ार को बंट पाए टैबलेट, चौंतीस हज़ार के सिम एक्टिवेट नहीं, मतलब सिर्फ और सिर्फ सत्तावन हज़ार को टैबलेट बांटे गए हैं और उनमें से भी चौंतीस हज़ार की सिम एक्टिवेट नहीं हुई। मतलब मुश्किल से देखें तो हम तेरह हज़ार के समथिंग जो बच्चे हैं, सॉरी तेईस हज़ार के समथिंग बच्चे हैं, उनकी बस सिम एक्टिवेट हुई है, उनको टैबलेट मिल पाए हैं सही ढंग से। उनमें देखो, अब प्रदेश के सरकारी स्कूलों में दसवीं बारहवीं के बच्चों को पाँच लाख टैबलेट दिए जाने हैं। अब तक करीब सत्तावन हज़ार बच्चों को ही टैबलेट बांटे गए हैं। इनमें से सिर्फ चौंतीस हज़ार टैबलेट में ही सिम एक्टिवेट हो पाया, मतलब और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ चौंतीस हज़ार में। उसके बाद देखो, यहाँ पे देखो थोड़ा सा मिस्टेक ज़रूर है कि यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे दे रखा है चौंतीस हज़ार में एक्टिवेट नहीं और यहाँ पे दे रखा है चौंतीस हज़ार में एक्टिवेट है। तो शायद कोई कन्फ्यूजन रहा होगा इसमें कोई। तो इसमें देखो, मान लो कि यहाँ पे अगर चौंतीस हज़ार में एक्टिवेट हुआ है तो बाकी के जो बच गए उनमें एक्टिवेट नहीं हुआ है, ठीक है ना। लेकिन मुश्किल से देखें तो हम पच्चीस तीस हज़ार तक ही टैबलेट हैं वो एक्टिवेट हैं, पूरी तरह से चालू हैं, यानी ये टैबलेट भी चालू नहीं हुए हैं। सरकार ने एक जून से होने वाली गर्मी की छुट्टियों में दसवीं बारहवीं की, की ऑनलाइन क्लास टैबलेट से लगाने का दावा किया हुआ था। तो ये दावा पूरी तरह से फैल हो चुका है। देखो, विद्यार्थियों के लिए तीन तीन लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ अड़सठ और टीचर्स के लिए तेईस हज़ार पाँच सौ आठ टैबलेट जिलों के भेजे जा चुके हैं। चौ चौरासी हज़ार से अधिक टैबलेट पंद्रह जून तक पहुंचाए जाएंगे। मतलब अब तक जो तीन लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ अड़सठ, मतलब देखें हम तीन लाख बानवे हज़ार के लगभग भेजे जा चुके हैं और चौरासी हज़ार वो पंद्रह जून तक जाएंगे। अब देखो, अधिकारियों का क्या कहना है इसके बारे में कि जो इनकी आईडी न मिलने से यह दिक्कत बढ़ी है। अब ये टैबलेट विद्यार्थियों को तभी दिए जाएंगे जब सिम एक्टिवेट हो जाएंगे। मतलब अगर आपको पहले सिम टैबलेट दे दिए जाते बिना सिम के तो वो भी कोई काम के नहीं रहते, इसलिए पहले सिम एक्टिवेट करके दिए जाएंगे। अब इसमें हम बात भी करेंगे ये भी कि कौन सी जगह पे कितने मिलने वाले हैं और कब मिलेंगे, वो सारी बातें इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखें। जून देखो, जून में स्कूलों में शिविर लगा दिए जाएंगे सिम। जिलों के शिक्षा अधिकारियों ने कहा है कि गर्मी की छुट्टियों में जून में स्कूलों में शिविर लगाकर टेबलेट में सिम एक्टिवेट किए जाएंगे। हिसार के जिला शिक्षा अधिकारी कुलदीप सियाग ने बताया कि 26 जून को स्कूलों में शिविर लगा सिम बांटे जाएंगे। पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर टेबलेट दिए जाएंगे। जहां तक ग्रीष्मकालीन अवकाश की बात है तो जिन विद्यार्थियों के पास स्मार्टफोन है उन्हें व्हाट्सएप ग्रुप में कक्षानुसार जोड़ा जाएगा। अब देखो, जल्द से जल्द सिम वितरण को कहा है मंत्री। जून में ऑनलाइन कक्षाएं लगाने का निर्णय पहले ही लिया जा चुका है। कंपनियों को जल्द से जल्द सिम वितरण के लिए कहा गया है। टेबलेट सभी जिलों में पहुंचा दिए जाए हैं, गए हैं। अब देखो, जो जिन डिस्ट्रिक्ट में मिलने वाले हैं तो उनमें कब और कहां मिलने वाले हैं, इन सब के बारे में भी हम बात करने वाले हैं। देखो यहाँ पे आज की हांसी की खबर है, ये देखो बीस से सॉरी तीस मई की है ना। यहाँ देखो पढ़ाई ऑन से ऑफ, मतलब पढ़ाई का जो दावा था ऑनलाइन का वो पूरी तरह से ऑफलाइन हो चुका है। इसमें देखो 26 जून के बाद स्कूलों में पहुंच पहुंचेंगे, एयरटेल व जियो के कर्मचारी बांटेंगे टैब। मतलब यहाँ पे 26 जून के बाद, मतलब जो 26 26 जून के बाद मतलब लगभग एक महीने के बाद ही आपको एयरटेल और जियो के जो कर्मचारी हैं वो टेबलेट बांटेंगे। देखो दो मंत्रियों के सामने बांटे थे चौदह सौ सत्तासी टैब। अब सिम डीएक्टिवेट, मतलब सिम वापस से बंद हो गई। बाकी चौबीस हज़ार आठ सौ अट्ठानवे भी लाइब्रेरी में रखवाए, मतलब जो बांटे गए थे वो भी कोई काम के नहीं है और जो पड़े हैं वो भी लाइब्रेरी में रखवा दिए गए हैं। देखो गर्मी की छुट्टियों में बच्चों की ऑनलाइन होनी थी पढ़ाई। जिले के दो सौ तिहत्तर सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में पढ़ने वाले दसवीं और बारहवीं कक्षा के कुल छब्बीस हज़ार तीन सौ पिचासी विद्यार्थियों को गर्मी की छुट्टियों से पहले टैबलेट बांटने थे, मगर विभाग ने अब पैकिंग कर सरकारी स्कूलों की लाइब्रेरी में रख दिए हैं। वहीं पाँच मई को सुशीला भवन समीप राजकीय कन्या वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय में पहुंचे बिजली मंत्री रणजीत सिंह और शहरी स्थानीय निकाय मंत्री डॉक्टर कमल गुप्ता द्वारा लॉन्चिंग करने से पहले जिले में सिम सहित कुल चौदह सौ सत्तासी टेबलेट को एक्टिवेट किया गया था। कार्यक्रम में दिखाने के लिए, कार्यक्रम में दिखावे के लिए कार्यक्रम में टेबलेट बांटे, मगर इनमें से सत्तर फीसदी में सिम को बंद किया जा चुका है। मतलब अब यहाँ पे जो टेबलेट बांटे गए थे उनमें भी सत्तर परसेंट जो टेबलेट थे ना उनकी सिम बंद कर दी गई है। अब आलम यह है कि एक जून से गर्मी की सीजन की छुट्टियां शुरू होने वाली हैं, लेकिन टेबलेट न तो मिलने के कारण न मिलने के कारण सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले दसवीं बारहवीं के विद्यार्थी ऑनलाइन पढ़ाई कैसे करेंगे, यह सवाल बना हुआ है। इसके समाधान को लेकर डीईओ कुलदीप सियाग ने कोई कदम नहीं उठाया है। अब देखो इसके अंदर कौन से ब्लॉक में कितने स्टूडेंट और कितने शिक्षकों को टेबलेट दिया जाएगा। देखो इसमें अग्रोहा में सात सत्रह सौ उन्नीस से विद्यार्थी हैं और शिक्षक है एक सौ तैंतीस और बास में पंद्रह सौ सैंतीस। यहाँ पे आप देख रहे हो ये सारी जगह हैं, यहाँ पे इनको कितने कितने टेबलेट दिए जाने हैं। अब इसके बाद देखो गर्मी छुट्टियाँ ख़त्म होने से चार दिन पहले सिमों को किया जाएगा एक्टिवेट। मतलब जब गर्मी की छुट्टियाँ ख़त्म हो जाएंगी उससे सिर्फ चार दिन पहले ही सिम एक्टिवेट की जाएंगी। मतलब उसके बाद ये जो आपका गर्मी की छुट्टियों में ऑनलाइन पढ़ाई का जो सिस्टम है ना वो पूरी तरह फैल हो गया है। शिक्षा विभाग के अजीबोगरीब प्रणाली सवालों के घेरे में है, क्योंकि जिस टैबलेट को छुट्टियों से पहले बांटना था उनकी सिम तो छुट्टियां खत्म होने से चार दिन पहले ही एक्टिवेट होने की उम्मीद है। वो भी उम्मीद है, पता नहीं होंगी या नहीं होंगी, क्योंकि तीन दिन पहले शिक्षा विभाग के सेकेंडरी निदेशक जे गणेशन ने वीसी के जरिए सभी डीईओ की मीटिंग ली थी, जिसमें हिसार जिले में टेबलेट के लिए सिम एक्टिवेट का शेड्यूल 26 जून के बाद जारी करने के मौखिक आदेश दिए थे। हालांकि अधिकारियों ने यह शेड्यूल संभावित की लिस्ट में डाला है, मतलब ये भी क्या है, संभावित की लिस्ट में है, पता नहीं कब क्या होगा। कुछ सिम आई है लेकिन बच्चों के डेटा नहीं मे-, मेल खा रहे हैं, जिस कारण उन सिम में से पचास फीसदी शुरू नहीं हो पाई है। कुछ के मात, कुछ में माता पिता का नाम दुरुस्त नहीं है तो कुछ में आधार कार्ड मेल नहीं खा रहे हैं, उनको दुरुस्त करने का कार्य जारी है। आला अधिकारियों के आदेश जारी हैं, जैसे जैसे डेटा अपडेट होते रहेंगे वैसे वैसे सिम चालू करते रहेंगे। मतलब इस तरह से ये जो आपके टेबलेट बांटने की जो स्कीम थी, हालांकि बहुत अच्छी स्कीम थी, लेकिन इसको समय पे वितरित नहीं करने के कारण ये फेल होती नज़र आ रही है। लेकिन ये ज़रूर है कि जो बच्चे उम्मीद लगाए बैठे हैं कि हमको टेबलेट मिलेगा, उनको टेबलेट ज़रूर मिलेगा। ये देरी हो सकती है, बोलते हैं ना सरकार के घर में देर है अंधेर नहीं है, तो यहाँ पे थोड़ी बहुत देर हो जाएगी, लेकिन यह अभी यहाँ पे अंधेर नहीं दिख रही है, मतलब बच्चों को सबको टेबलेट मिलेगा। हालांकि ये ज़रूर है कि आप जब आपका सेशन स्टार्ट हो जाए उसके बाद आपको पढ़ाई करने के लिए अच्छा ऑप्शन है, तो आप अच्छे से पढ़ाई करना और टेबलेट मिलने तक थोड़ा सा इंतज़ार और कर लो और आपको टेबलेट मिल जाए जल्दी, यही मैं कामना करता हूँ। धन्यवाद।